हेलो फ्रेंड्स, मैं vinay nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोग लगातार एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि Lower Mains कब होगा, क्योंकि आप लोग जान रहे हैं इसमें बहुत सारे अफवाहें फैली हुई थी, जो अफवाहें झूठ साबित हो चुकी हैं। बहुत से लोग कह रहे थे कि जनवरी में ही आपका Lower Mains हो जाएगा। तो मैं आपसे क्या बोला था फ्रेंड्स कि मैं आपको डायरेक्टली मना तो नहीं करूँगा, क्योंकि इससे क्या होता है आपके प्रिपरेशन पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो मैं ये डायरेक्टली नहीं कह सकता हूँ कि जनवरी में नहीं होगा, क्योंकि फ्यूचर कोई नहीं जानता फ्रेंड्स। लेकिन मैं ये ज़रूर कहा था कि मेरे तरफ से ऐसी कोई उम्मीद नहीं दिख रही है कि होगा ही जनवरी में, ठीक है। मुझे एग्ज़ाम चांसेस एक बाद में होंगे और आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए। मैं आपसे पहले भी ये बात बोला था, तो फिर अब मैं बताऊंगा कि एक्सपेक्टेड डेट या एक्सपेक्टेड मंथ क्या हो सकता है। और बहुत से लोग लोअर न्यू वैकेंसी के बारे में पूछ रहे हैं, न्यू वैकेंसी कब आएगी, कौन कराएगा, यूपीपीएससी कराएगा या यूपी ट्रिपल सी कराएगा। इस पे भी बहुत सारा कन्फ्यूज़न बना हुआ है। आप लगातार कई सारे यूट्यूब चैनल देख रहे होंगे, अलग-अलग बातें बताए रहे हैं, ठीक है। तो मैं दोनों बात करूंगा आज, ठीक। और कितनी वैकेंसी है, कब आएगी, ये बहुत कन्फ्यूज़न बना हुआ है। इस पर भी कोशिश करूंगा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने का, बट इसका भी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं, मैं पहले बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि Lower Mains कब होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरा पुराना वीडियो देखे होंगे तो मैं आपसे बोला था कि जनवरी में कोई उम्मीद नहीं दिख रही है, बट आप लोग उसी को मान के प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि अगर आप प्रिपरेशन नहीं करेंगे, कहीं अचानक हो जाएगा तो फिर नुकसान होगा आप ही का। मेरा क्या है, मैं तो वीडियो बना रहा हूँ, अगर मेरा बात झूठ भी हो जाएगा तो भी मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, एग्ज़ाम आपको देना है, आपका नुकसान होगा, ठीक है। तो आपको मैं बोला था कि आप जनवरी को ही मान के चलिए, लेकिन अगर आपका प्रिपरेशन अभी नहीं है तो आप घबराइए मत, क्योंकि जनवरी में होने वाला नहीं है। मैं ये दोनों बात बोला था एक साथ कि आपको प्रिपरेशन इसी को मान के करना है। अगर आपका प्रिपरेशन नहीं हुआ जनवरी को लेकर के, तो आप मन में टेंशन भी ना पालिए, आपका टाइम है, बस ये सोचिए आप कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमेशा लाइफ में पॉजिटिव रहना चाहिए। तो मैं तब भी बोला था कि जनवरी में होने के चांसेस नहीं करे, बहुत से लोग अफवाह फैला रहे हैं तो उनका कोई सोर्स होगा, लेकिन मुझे नहीं मालूम है कहाँ से फैला रहे हैं। मैं आपको तब भी बोला था कि कम से कम मार्च अप्रैल तो हो ही जाएगा, ठीक है, लेकिन अब मार्च अप्रैल से भी आगे जाने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि यूपी ट्रिपल सी मीटिंग हुआ, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन निकले हैं कि हाँ कब क्या हो सकता है। आपको भी मालूम है यूपी में मार्च में इलेक्शन होने वाले हैं, जो लगभग पंद्रह मई तक पूरी तरह से कंप्लीट होंगे, वो भी हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद। अभी वो भी कंफर्मेशन ये लोग पंद्रह मई तक सब कुछ कंप्लीट करा पाएंगे या नहीं करा पाएंगे, ठीक है। तो जब ये सब कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस इलेक्शन वगैरह का, तभी यूपी ट्रिपल सी अपना कोई काम स्टार्ट करेगा। अभी क्या है, फरवरी आपका लगभग बीतने वाला है। अगर फरवरी में एग्ज़ाम होता तो कम से कम एक डेढ़ महीने पहले बता देता। और आपको मालूम है यूपी ट्रिपल एस सी क्या करता है, कम से कम दो तीन महीने पहले पहले बता देता है।
जैसे कि आप जान रहे हैं फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम होने वाला है और शायद फोर्थ अप्रैल को है और वो फरवरी में ही बता दिया, लगभग दो महीने पहले। तो आप सोच सकते हैं यानी कि कोई एग्ज़ाम जो है फोर्थ अप्रैल के पहले नहीं होने वाला है, क्योंकि फोर्थ अप्रैल का जब इन्फॉर्मेशन आपको मिल मिल गया फरवरी में ही, शायद फोर्थ फिफ्थ को ही, तो आप कैसे सोच सकते हैं कि अभी तत्काल में कोई एग्ज़ाम होगा और इन्फॉर्मेशन आपको तत्काल मिल जाएगा। तो ऐसा नहीं है, आयोग ऐसा नहीं करेगा, यूपी ट्रिपल सी ऐसा नहीं करेगा, ठीक है। सब कोई रेलवे जैसा नहीं हो जाएगा बिना नोटिस के अचानक एग्जाम करा देगा। तो आप लोग परेशान ना हो, आप लोग पॉजिटिविटी मैंने बनाए रखें और आप लोग यही करें, ऑफिशियल नोटिस का वेट करें, अदरवाइज ऐसे अफवाह फैलते रहेंगे कि जनवरी में एग्जाम होगा, फरवरी में एग्जाम होगा, मार्च में एग्जाम होगा, ठीक है। मैं अगर अपना ओपिनियन दूँ, अपना इन्फॉर्मेशन दूँ, तो मुझे जहाँ तक इन्फॉर्मेशन निकल रही है फ्रेंड्स कि ये एग्ज़ाम जो है मई लास्ट वीक में हो सकता है या फिर जून फर्स्ट वीक में हो सकता है, लेकिन मई लास्ट से पहले कोई उम्मीद नहीं दिख रहा है। लेकिन मैं आप डायरेक्टली आपको जो है मना भी नहीं करूँगा, इससे आपका जो होगा प्रिपरेशन थोड़ा ख़राब हो जाएगा, इफेक्टेड हो जाएगा इससे, ठीक है। तो इसका इफेक्ट पड़ता है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर अभी, अगर अभी भी आपका प्रिपरेशन जीरो लेवल पे है तो आप अभी भी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी तक तो किसी का प्रिपरेशन जीरो लेवल पे नहीं होगा, क्योंकि मेंस एग्जाम, मेंस का मतलब प्रीलिम्स क्लियर करके आए, प्रीलिम्स क्लियर करके आए तो ऑलरेडी आप एक अच्छे इंसान हैं, एक अच्छे कैंडिडेट हैं, पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, तो अभी तक आप फ्री बैठे नहीं होंगे और मेंस का प्रिपरेशन शुरू कर ही दिए होंगे रिजल्ट के आने के तुरंत बाद ही, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आप लोग का जीरो लेवल नहीं, यानी कि आप अपने आप को इंप्रूव करना पड़ेगा आपको। बस ये समझिए एग्जाम में जितनी देरी हो रही है उतना कंपटीशन बढ़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि सभी लोग पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, कम दिन मिलता है तो कम लोग पढ़ पा रहते हैं। अब यहाँ पे क्या है, टाइम अधिक मिलते जा रहा है तो प्रिपरेशन लोगों का स्ट्रांग होते जाएगा, तो कट ऑफ यहाँ से हाई हो जाएगा। तो आपको ये सोचना होगा और उसी हिसाब से प्रिपरेशन करना होगा, नहीं तो फिर क्या होगा, आप प्रिपरेशन नहीं करके जाएंगे पूरी अच्छे से तो फिर आप फाइट से बाहर हो जाएंगे, रेस से बाहर हो जाएंगे। तो मैं आपको कहूँगा क्या, केवल प्रिपरेशन पे फोकस करिए। जो आपका मेंस एग्जाम है वो मई जून से पहले नहीं होने वाला है, ठीक है। और अगर हो जाता है तो मेरी जिम्मेदारी भी नहीं, फिर कह रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि फ्यूचर कोई नहीं जानता, बट अगर आप मेरा ओपिनियन पूछते बारे कमेंट बॉक्स में पूछते हैं तो मेरा बताना फ़र्ज़ बनता है कि मेरा ओपिनियन क्या कहता है, मेरा इन्फॉर्मेशन क्या कहता है। मैं पहले ही बोला था जनवरी में जो अफवाह फैला रहे हैं वो मेरे इन्फॉर्मेशन में कहीं भी नहीं, मेरे सोर्स में कहीं भी नहीं जनवरी में होने वाला है, लेकिन मैं उसे डायरेक्टली नेग्लेक्ट भी नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि अगर जनवरी में हो जाता है तो आप लोग मुझे ही गाली देने लगोगे, ये तो मना कर रहा था कि जनवरी में नहीं होगा, लेकिन जनवरी में हो गया, ठीक है। तो अभी जो मेरा ओपिनियन मैं बता दिया कि मई जून में हो सकता है। अब अगर हम बात करें नई वैकेंसी कब आएगी और इसे कौन कराएगा, यूपी ट्रिपल सी कराएगा कि यूपीपीएससी कराएगा, इसमें बहुत सारे अफवाहें बने हुए हैं अभी तक फ्रेंड्स। कोई कहता है यूपी ट्रिपल सी कराएगा, कोई कहता है यूपीपीएससी कराएगा, कोई कहता है नई वैकेंसी आएगी ही नहीं। बहुत सारे इस पर अफवाहें चल रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए कुछ लोग ये रीज़न दे रहे हैं कि यूपीपीएससी कैसे कराएगा जब कैलेंडर में कहीं मेंशन ही नहीं है लोअर के बारे में। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, अभी मैं ये कंफर्मेशन नहीं दे रहा हूँ कि यूपीपीएससी करेगा कि यूपी ट्रिपल सी कराएगा, कोई कराए, लेकिन बहुत से ऐसे वैकेंसी हैं जो कैलेंडर में मेंशन नहीं है यूपीपीएससी के, लेकिन वो इस साल होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि उनके अधियाचन अभी यूपीपीएससी को नहीं मिल पाए थे जब कैलेंडर जारी किया गया था। तो, तो कैलेंडर जारी करने के बाद ही बहुत सी वैकेंसी उसमें इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है, जिसमें आपका लोअर का भी हो सकता है। तो ये कैलेंडर की वजह से आप ये नहीं कह सकते हैं कि यूपी लोअर नहीं करा सकता है, ठीक। लेकिन अगर हम सिचुएशन की बात करें कि प्रेजेंट में जो देखा जा रहा है, जो इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा है, कौन कराएगा, यूपी ट्रिपल एस सी कराएगा या यूपीपीएससी कराएगा? तो फ्रेंड्स मैं यूपी ट्रिपल एस सी की हालत बता दूं, वो तो पिछले एक साल से कोई एग्जाम कराया ही नहीं, कोई नोटिफिकेशन निकाला नहीं है। तो आप सोच सकते हैं कि वो इस साल चांस नहीं करा पाए, क्योंकि अप्रैल मई तक चुनाव बीत जा रहा है, फिर उसके बाद उसे सबसे पहले पीईटी कराना है और पीईटी के बाद ही कोई नोटिफिकेशन आ सकता है। और अभी आप देख रहे हैं इलेक्शन वगैरह आने वाले उसके बाद, यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी को टाइम नहीं मिलेगा। और वैसे भी कैंडिडेट्स परेशान हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी कोई एग्जाम ना कराए, क्योंकि यूपीपीएससी जो होता है थोड़ा सा सेफ रहता है, थोड़ा सा फास्ट प्रोसेस रहता है। यूपी ट्रिपल एस सी का क्या है, चार चार पाँच पाँच साल की भर्तियाँ लटकी हुई हैं और अभी तक कोई कन्फर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से लग रहा है कि ये जो एग्ज़ाम है, न्यू वैकेंसी है, वो यूपीपीएससी के थ्रू हो सकता है। अब अगर हम बात करें नोटिफिकेशन कब तक आएगा फ्रेंड्स, तो नोटिफिकेशन मान के चलिए मार्च अप्रैल मई में तीन महीने के अंदर कभी भी आ सकता है, ठीक है। और एग्ज़ाम जो है इसका सितंबर अक्टूबर तक जा सकता है, क्योंकि आप जान रहे हैं अभी जून में आपका पीसीएस है, फिर उसके बाद आपका अगस्त को फर्स्ट अगस्त शायद वो है आपका आर ओ आर ओ है, फिर ऐसे सितंबर अक्टूबर तक ये आपका चला जाएगा, आप क्या लोअर का एग्ज़ाम चला जाएगा, लोअर प्रीलिम्स। तो आप परेशान मत होइए, आपका एग्ज़ाम होगा, लोअर की नई वैकेंसी आएगी। मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि यूपीपीएससी के थ्रू ही आएगी, ना कि यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू, जिसके थ्रू आप लोग चाहते हैं, जहां आपको विश्वास है कि हाँ थोड़ा सा मतलब वैकेंसी जो है अच्छे प्रोसेस से हो सकती है, साफ़ सुथरा हो सकती है। बाकी यूपी ट्रिपल एस सी में तो किसी का विश्वास नहीं रह गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। इसके अलावा कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा इन सब पे भी फॉलो कर सकते हैं, इन सभी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद, जय भारत। फ्रेंड्स मैं एक बात बताना भूल गया कि ये जो पीईटी है, पीईटी में भी अभी काफ़ी देरी हो रही है, ठीक है। तो अभी कंफर्मेशन नहीं है कि पीईटी हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसके लिए मैं अलग से वीडियो जो है अभी कुछ देर में आपको प्रोवाइड करा दूंगा कि पीईटी होगा भी या नहीं होगा, क्योंकि सिचुएशन कुछ अलग दिख रहे हैं। क्योंकि आप देख रहे हैं सीईटी पे काम होना शुरू हो गया है और पीईटी का कुछ अता पता नहीं है, जबकि बोला गया था कि एक साल के लिए पीईटी होगा और जब सीईटी आएगा तो पीईटी हटा दिया जाएगा। यानी कि देखने में तो यही लग रहा है कि सीईटी आ भी जाएगा और पीईटी तैयार ही नहीं होगा, आएगा ही नहीं। यानी कि इस साल भी पीईटी नहीं होगा, यानी पीईटी कभी नहीं आएगा। डायरेक्ट आपके जो स्टेट लेवल के एग्जाम भी होंगे वो भी सीईटी से ही होंगे। तो इसमें मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, फिर आप, आपको ज़्यादा कन्फर्मेशन हो जाएगा, क्लेरिफिकेशन मिल जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। ये बातें छूट गई थी। तो अभी के लिए इतना ही फ्रेंड्स, thank you.